आज हम पढ़ने वाले हैं 9th class के Beehive बुक से एक poem the road not taken. इसे लिखा था Robert Frost ने। ये एक american poet थे। ये एक वर्ल्ड फेमस पोएम है, बहुत ज़्यादा फेमस पोएम है और आपसे बहुत ज़्यादा जुड़ी हुई है, आपके करियर से बहुत ज़्यादा जुड़ी हुई है। आप जो लाइफ में डिसीजंस लेते हैं, खास करके अपने करियर से संबंधित, उससे बहुत ज़्यादा जुड़ी हुई पोएम है ये। तो इसको पढ़ते हैं, बहुत ही अच्छी पोएम है। This well known poem is about making choices. ये कविता जो है चॉइसेस के रिगार्डिंग है, आप जो जीवन में निर्णय करते हैं, चुनाव करते हैं, उनसे संबंधित है। And the choices that shape us, और ऐसे निर्णय जो हमें आकृति प्रदान करते हैं, जो हमें शेप करते हैं, जो हमें एक बनावट प्रदान करते हैं, हमारे, हमारी लाइफ को जो है एक शेप देते हैं। Robert Frost is an American poet. Robert Frost जो थे वो एक american poet थे, अमेरिकी कवि थे। हु राइट्स सिंपली, जो कि सिंपली लिखते थे, साधारण रूप से लिखते थे, बट इंसाइटफुली, लेकिन उनकी जो राइटिंग्स होती थी उनके अंदर एक अंतर्दृष्टि निहित होती थी, बहुत ज़्यादा एक इंसाइट के साथ वो लिखते थे, अंतर्दृष्टि के साथ लिखते थे। यानी जो चीज़ ऊपर से हमें बहुत ही साधारण प्रतीत हो रही है, अंदर से उसका कुछ डीप मीनिंग होता था। अबाउट कॉमन ऑर्डिनरी एक्सपीरियंसेस, बिल्कुल सामान्य और साधारण से जो अनुभव हैं उनके बारे में वो लिखते थे, लेकिन उनके पीछे एक इंसाइट छिपी हुई होती थी, एक अंतर्दृष्टि, गहन दृष्टि जो है छिपी हुई होती थी। इस कविता के अंदर भी ऐसा ही है। एक छोटी सी घटना के माध्यम से कवि ने एक बहुत बड़ा गहरा अर्थ जो है छिपाया हुआ है इस कविता के अंदर। देखते हैं इसको पढ़ करके। Two roads diverged in a yellow wood. कवि जो है अपने जीवन की एक छोटी सी घटना बता रहे हैं कि एक बार क्या होता है कि दो रास्ते, दो सड़कें डाइवर्ज्ड विभक्त हो गई, बट गई इन ए येलो वुड, एक पीले जंगल में। वुड वैसे तो लकड़ी होता है, यानी कि यहाँ पर क्या है, जंगल। पीला जंगल का मतलब जो है अभी ऑटम का सीजन चल रहा है, यानी पतझड़ का मौसम है, और उस समय की बात है, पतझड़ के मौसम में, ऑटम सीजन में कवि के साथ क्या हुआ कि वो एक बार जा रहे थे किसी रास्ते से और दो सड़कें उनके सामने आ गई। एक रास्ता दो सड़कों में विभक्त हो गया, बंट गया, डाइवर्ज हो गया। अब जाहिर सी बात है कि उन्हें दो में से एक का चुनाव करना पड़ेगा। And sorry I could not travel both, और मुझे इस बात का खेद है कि मैं दोनों रास्तों पर तो नहीं चल सकता था, बोथ यानी दोनों, मैं दोनों सड़कों पर जो है एक साथ नहीं चल सकता था, यानी मुझे एक का चुनाव करना था। एंड बी वन ट्रैवलर, और एक यात्री होने के नाते लॉन्ग आई स्टूड, मैं लंबे समय तक खड़ा रहा, यानी सोचता रहा कि अब क्या करूं, कौन से रास्ते को चुनूं। And look down one as far as I could, और एक रास्ते पर देखता रहा, देखता रहा, देखता रहा, एज फार एज जहां तक आई कुड मैं सकता था, यानी मैं देख सकता था, यानी जहां तक भी मेरी नज़र जाती थी, जहां तक भी मैं कैपेबल था उसको देखने के लिए, मैं उसको दूर तक देखता रहा, देखता रहा, देखता रहा। To where it bent, to where यानी जहां तक, इट बेंट यह मुड़ गया, यानी छिप गया, मुड़ गया, यानी दिखाई देना बंद हो गया। इन द अंडरग्रोथ, अंडरग्रोथ यानी झाड़ियाँ, झाड़ झंखाड़, जो पेड़ों के नीचे छोटे मोटे झाड़ियाँ वगैरह उगी हुई होती हैं, वो होती है अंडर ग्रोथ। तो जहाँ पर जो है ये रास्ता अंडर ग्रोथ में मुड़ नहीं गया, छिप नहीं गया, झाड़ियों के अंदर आगे जो है छिप गया, दिखना बंद नहीं हो गया, जहाँ तक भी मेरी नज़र जाती थी मैं मैं वहाँ तक जो है उस रास्ते को देखता गया, देखता गया, देखता गया और सोचता रहा कि किसे चुनूं और किसे छोड़ दूं। आगे देखते हैं कवि क्या कहते हैं। देन टुक द अदर, और तब मैंने सोच करके एक निर्णय पर मैं पहुंच गया और मैंने दूसरे रास्ते का चुनाव कर लिया, यानी देन टुक द अदर, यानी then I chose the other, then I selected the other way. तब मैंने दूसरे वाले रास्ते का चुनाव कर लिया, एक जो पहले वाला रास्ता था वो मैंने छोड़ दिया। जस्ट एज फेयर, जो कि उतना ही अच्छा और साफ सुथरा था, उतना ही फेयर था, उतना ही अच्छा था और सुंदर था जितना कि पहले वाला। जो रास्ता मैंने दूसरे वाला अब चुना वो रास्ता भी पहले वाले रास्ते ही की तरह ही अच्छा था, फेयर था। And having perhaps the better claim, और शायद, परहैप्स यानी शायद, उसका जो क्लेम था, क्लेम यानी दावा, वो पहले वाले से थोड़ा सा बेटर था, यानी अच्छा था, उससे बेहतर था। यानी जो दूसरे वाला रास्ता मैंने चुना वो उसका जो दावा था वो पहले वाले से थोड़ा सा बेहतर मुझे लग रहा था। यानी मुझे ऐसा लग रहा था कि जो मैं जो दूसरे वाला रास्ता चुन रहा हूँ ये पहले वाले से स्लाइटली बेटर है, थोड़ा सा अच्छा है मेरी नज़र में, तो इसलिए मैं उसको चुनाव कर रहा था। बिकॉज उसका कारण क्या था मेरा ऐसा सोचने का, because it was grassy and wanted wear, क्योंकि ये वाला जो रास्ता था वो घास वाला था, ग्रासी था, उसके ऊपर घास थी, यानी वो सुंदर लग रहा था, और घास वाला होने की वजह से वो अनयूज्ड था। ग्रासी का मतलब क्या है, अनयूज्ड, यानी वो वाला जो रास्ता था उसके ऊपर अभी कोई चला नहीं था, वो अनयूज्ड था, उसके ऊपर अभी घास थी, उसे कुचला नहीं गया था। एंड वांटेड वियर, वियर यानी घिसावट, और ये रास्ता क्या चाहता था, वांटेड चाहता था क्या, घिसावट, यानी ये रास्ता घिसावट चाहता था। कहने का मतलब, वांट का मतलब कमी भी होता है, यानी इस रास्ते पर घिसावट की कमी थी, या ये रास्ता घिसावट चाहता था। कहने का मतलब क्या हुआ कि उस रास्ते को भी घिसा नहीं गया था, यानी उस रास्ते पर ज़्यादा लोग अभी चले नहीं थे, इसलिए वो रास्ता भी बिल्कुल नया लग रहा था, साफ सुथरा लग रहा था, सुंदर लग रहा था। उसके ऊपर जो है कोई घिसावट अभी हुई नहीं थी, ज़्यादा लोग उस पर चले नहीं थे, वो मैला कुचैला गंदा सा नहीं था, एकदम साफ सुथरा और नया मुझे लग रहा था और अट्रैक्टिव लग रहा था, इसलिए मैंने उस रास्ते को चुना। और इसलिए मुझे ऐसा लग रहा था कि उसका जो क्लेम था उस रास्ते का, सेकंड वाले का, वो पहले वाले से बेटर था, इसलिए मैंने उसको चुना। दो, हालांकि as for that the passing there, हालांकि वहाँ से गुजरना, यानी वहाँ से गुजरने के अनुभव ने क्या कर दिया, had worn them really about the same, यानी कि वहाँ से जब मैं गुजरा, यानी जब मैंने उस रास्ते को चुन लिया था और मैंने उस रास्ते पर चलना शुरू कर दिया, तो मुझे क्या लगने लग गया कि that had worn them really about the same, कि वो रास्ता भी, यानी दूसरे वाला भी जो मैंने चुना था, वो रास्ता भी लगभग लगभग उतना ही घिसा हुआ था जितना कि पहले वाला। यानी उस रास्ते पर चलने के बाद मुझे ऐसा लगने लग गया कि वो वाला रास्ता भी, यानी दूसरे वाला रास्ता भी पहले वाले रास्ते की तरह ही घिसा हुआ था। बेशक से उसके ऊपर कम लोग चले होंगे, पहले वाले पर थोड़े ज़्यादा लोग चले होंगे, लेकिन जब तक मैं उस रास्ते पर नहीं चला था तो मुझे ऐसा लग रहा था कि दूसरे वाला रास्ता बिल्कुल साफ सुथरा और नया सा है। लेकिन जब मैंने उसका अनुभव लेना शुरू कर दिया, उसके ऊपर चलना शुरू कर दिया, तब मुझे ऐसा लगने लगा कि वो जो दूसरे वाला रास्ता था वो भी पहले वाले रास्ते की तरह ही घिसा हुआ था, यानी उस रास्ते पर भी लोग चले थे। यानी अब जो कवि है वो कंफ्यूज्ड अवस्था में है, पजल्ड है, काफ़ी ज़्यादा दुविधा में है। अब उसे जो है कठिनाइयाँ जो है अनुभव हो रही हैं नए रास्ते पर, यानी दूसरे वाले रास्ते पर जब वो चल रहा है तो पहले तो उसे लग रहा था कि उस रास्ते पर कठिनाइयाँ शायद नहीं होंगी, उसे वो अच्छा और अट्रैक्टिव लग रहा था, लेकिन अब उसे पहले वाला रास्ता भी इक्वली अट्रैक्टिव और अपीलिंग नज़र आ रहा है। दूसरे वाला रास्ता जो है अब उसे कठिनाइयों भरा लगने लग गया है, यानी उसे अनुभव होने लगा, उसे रियलाइज होने लग गया है कि दूसरे वाला रास्ता जो उसने चुना था उस पर भी कठिनाइयाँ हैं, उस पर भी चैलेंजेस हैं, डिफ़िकल्टीज हैं, यानी उस रास्ते पर चलना भी आसान नहीं है। वो भी पहले वाले रास्ते की तरह ही उसी तरह से घिसा हुआ है, उस रास्ते पर भी कठिनाइयाँ हैं, लोग उस पर भी चले हैं और उस पर भी चले हैं। हो सकता है कि दूसरे वाले रास्ते पर थोड़े कम लोग चले होंगे, लेकिन अब उसे जो है सारी बातों का अनुभव होने लग गया है, यानी कि उसका मन जो है अब डगमगाने लग गया है थोड़ा सा, और उसे रियलाइजेशन होने लग गया है क्योंकि अब उसे अनुभव आने लग गया है। पहले उसे अनुभव नहीं था तो उसे कुछ और लग रहा था, लेकिन अब अनुभव जब आ रहा है तो उसकी जो मन की स्थिति है, मन उसका बदलने लग गया है, मन थोड़ा सा डगमगाने लग गया है, और अब उसे जो है रियल लाइफ एक्सपीरियंस मिलने की वजह से आ, कई अलग-अलग तरह के नए अनुभव मिल रहे हैं। इसलिए वो थोड़ा सा पहले कुछ और कह रहा था, अब थोड़ा सा कुछ और कह रहा है, यानी कि उसका मन जो है पूरी तरह से अभी स्थिर नहीं है। कई बार क्या होता है कि हम कोई एक रास्ता चुन लेते हैं और हमें लगता है कि ये रास्ता पे दूसरे वाले ऑप्शन की बजाय अच्छा है, लेकिन बाद में जब हम उस पर चलना शुरू करते हैं तो लगता है कि यार पहले वाला भी अच्छा ही था जो हमने छोड़ दिया। इस कविता का जो टाइटल है the road not taken, यानी वो वाला रास्ता जो आपने नहीं चुना, यानी जो अवसर आपने गवा दिया, लॉस्ट अपॉर्चुनिटीज के बारे में इस पर फोकस किया गया है इसके टाइटल के द्वारा कि जो रास्ता आपने छोड़ दिया वो आपको अट्रैक्टिव लगने लग लग जाता है कई बार जब आप कोई और रास्ता चुन लेते हैं। फॉर एग्जांपल आप प्लस वन के अंदर मान लीजिए कि कॉमर्स स्ट्रीम चूज़ कर लेते हैं और आप उस पर चलते जाते हैं चलते जाते हैं, प्लस टू भी पास कर लेते हैं, आप आगे जो है ग्रेजुएशन में एडमिशन ले लेते हैं, बीकॉम करने लग जाते हैं, एमकॉम करने लग जाते हैं, पोस्ट ग्रेजुएशन तक भी चले जाते हैं, लेकिन बाद में आपको रियलाइज़ होता है कि नहीं, ये मैंने गलत सब्जेक्ट शायद चूज़ कर लिए। यानी उस पर चलने के बाद आपको ऐसा लगने लग गया कि ये मेरी पसंद नहीं थी।
और आपको जो है अब लग रहा है कि मुझे तो शायद डॉक्टर बनना चाहिए था, मुझे कॉमर्स नहीं लेनी चाहिए थी, लेकिन अब आप जो है वापस जा कर के अपना डिसीजन चेंज नहीं कर सकते। आप दोबारा से प्लस वन में जा कर के मेडिकल चूज़ नहीं करने वाले, नहीं कर सकते, आपकी मजबूरियाँ होंगी। आप उसी रास्ते पर चलते जाएंगे, चलते जाएंगे, उसी को ढोते जाएंगे, घसीटते जाएंगे, यानी कि आपके लिए जो है अब निर्णय को चेंज कर पाना मुश्किल हो जाएगा। हालांकि आपको रियलाइज़ हो रहा है अब, क्योंकि अब आपको जो है अनुभव मिल रहे हैं और अनुभवों के आधार पर आपको ऐसा प्रतीत हो रहा है कि शायद मेरा निर्णय गलत हो गया। हो सकता है कि आप जो अब सोच रहे हैं वो भी गलत ही हो, लेकिन फिर भी आपका जो मन है वो स्थिर नहीं है। चलिए आगे देखते हैं कवि क्या कहता है। And both that morning equally lay, और उस सुबह, जिस सुबह की ये घटना है, वो दोनों रास्ते जो थे वो समान रूप से ले यानी लेटे हुए थे, यानी पसरे पड़े थे। वहाँ पर जो है दोनों रास्ते मुझे मेरे सामने जो है पड़े हुए थे, लेटे हुए थे और मुझे चुनाव करना था। इन लीव्स, पत्तों में, no step had trodden black. Tread, trod, trodden होता है यानी कुचलना। किसी भी कदम ने उन्हें कुचल करके काला नहीं बनाया था। No step had trodden them black. वो जो दोनों रास्ते थे उनको जो है उनके ऊपर जो पत्ते पड़े हुए थे वो साफ सुथरे थे और किसी भी कदम ने उन, उन्हें जो है कुचल करके काला नहीं किया था। यानी उस सुबह जो है दोनों रास्ते समान रूप से वहाँ पर पसरे पड़े थे और मेरे लिए जो है समान थे वो दोनों रास्ते, और वो भी कुचले नहीं गए थे, काले नहीं पड़े थे, गंदे नहीं हुए थे। Oh I kept the first for another day, लेकिन मैंने निर्णय क्या किया कि जो पहले वाला रास्ता है उसको मैंने केप्ट रख दिया फॉर अनदर डे, किसी दूसरे दिन के लिए। चलो यार दूसरे वाला ही चुन लेते हैं, पहले वाला रास्ता फिर किसी और दिन देख लेंगे। यानी उसके मन में क्या चल रहा है कि दूसरा रास्ता जो है ना मुझे थोड़ा सा अच्छा लग रहा है, दूसरा वाला मैं ले लेता हूँ और पहले वाला फिर कभी देख लेंगे, कोई बात नहीं, पहले वाला रास्ता मैं छोड़ देता हूँ। हालांकि एक बार छोड़ देने के बाद वापस से उस रास्ते पर चलना ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल होगा, नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल होगा, उसको ये पता है। लेकिन उसके बावजूद भी वो क्या कहता है कि मन, अपने मन को समझाने के लिए चलो दूसरे वाला ले लेते हैं, पहले वाला फिर कभी देखेंगे। येट नोइंग, येट यानी फिर भी, नोइंग जानते हुए, how way leads on to way, कि कैसे रास्ते जो हैं एक दूसरे से निकलते हैं, कि कैसे एक रास्ता दूसरे रास्ते से मिल जाता है या एक रास्ते से और बहुत सारे रास्ते निकल जाते हैं। लीड क्या होता है? नेतृत्व करना, यानी एक रास्ता दूसरे रास्ते का किस तरह से नेतृत्व करता है। यानी एक रास्ता, मान लीजिए कि दो रास्ते थे आपके सामने और आपने एक चूज कर लिया, जब आप उस एक रास्ते पर आगे बढ़ते जाएंगे बढ़ते जाएंगे तो उस एक रास्ते से भी आगे और रास्ते खुलते चले जाएंगे, और ज़्यादा उसकी ब्रांचेज खुलती चली जाएंगी, और ज़्यादा उसकी शाखाएं खुलती चली जाएंगी। एक रास्ते से आगे और पता नहीं कितने सारे रास्ते नए नए खुलते चले जाएंगे और आप उन पर आगे आगे बढ़ते चले जाएंगे। आप वापस से उस रास्ते पर वापस नहीं आएंगे और जो है फिर से किसी और रास्ते को नहीं चुनेंगे। ये आपके लिए करना बहुत ज़्यादा मुश्किल का काम होगा। और एक रास्ता जो है किस तरह से अनेक नए रास्तों को जन्म देता है, इस बात को जानते हुए कि how way leads on to way, कि कैसे एक रास्ता दूसरे रास्तों का नेतृत्व करता है, यानी एक रास्ते से और नए कितने रास्ते खुलते चले जाते हैं। आई डाउटेड, मुझे संदेह हुआ कि if I should ever come back, कि क्या मैं कभी वापस भी आऊँगा, कि एक रास्ता मैंने चूज तो कर लिया, जो कवि ने कहा था कि सेकंड वाला रास्ता मैंने चूज कर लिया और फर्स्ट वाला छोड़ दिया, फिर कभी किसी और दिन देखेंगे फर्स्ट वाले को, तो सेकंड वाला रास्ता मैंने चूज तो कर लिया, लेकिन मुझे ये संदेह भी है कि क्या मैं कभी वापस भी आऊँगा, यानी वापस आना मेरे लिए पॉसिबल अब नहीं होगा। उसने कह तो दिया कि मैं पहले वाला रास्ता फिर कभी किसी और दिन देख लूँगा, वापस आ जाऊँगा, पहले वाले रास्ते पर फिर से चल पड़ूँगा, अगर मुझे अच्छा नहीं लगा तो मैं वापस भी आ जाऊँगा, लेकिन मुझे संदेह है कि ऐसा कर पाना अब पॉसिबल शायद नहीं होगा, कि मैं क्या कभी वापस भी आऊँगा, मुझे इस बात का संदेह है, अरे मैं नहीं आ पाऊँगा। यानी उसके मन में कंफ्यूजन है। एक तरफ तो क्या कह रहा है कि पहले वाला रास्ता फिर कभी किसी दिन और देख लेंगे, लेकिन साथ में उसको क्या लग रहा है कि पहले वाला रास्ता जो है मुझे संदेह है कि मैं वापस आकर के उस रास्ते पर नहीं चल पाऊंगा। यानी एक बार आपने एक लाइन चूज कर ली, एक रास्ता चूज कर लिया, तो बहुत ही मुश्किल है, इम्पॉसिबल तो नहीं कह सकते पूरी तरह से, लेकिन आपके ऊपर इतना ज़्यादा प्रेशर होगा सोसाइटी का, अपने आसपास के लोगों का, कि आप जो है उस डिसीजन को चेंज नहीं कर पाएंगे, उस प्रेशर के बोझ से दबे चले जाएंगे। आप जो है कभी को तभी ऐसा लग रहा है कि मुझे संदेह है कि क्या मैं कभी वापस भी आऊँगा। यानी एक बार अगर आपने कॉमर्स चूज़ कर ली या कोई भी रास्ता चूज़ कर लिया, आप उस पर आगे बढ़ते चले गए, आपने बीकॉम करनी शुरू कर दी, आप एमकॉम में चले गए, आपने सीए करना शुरू कर दिया, लेकिन आपके मन में अभी भी कन्फ्यूजन चल रही है कि मुझे तो वकील बनना था, मुझे तो डॉक्टर बनना था, मुझे तो इंजीनियर बनना था। यानी आप कर कुछ और रहे हैं और आपका मन कहीं और है। तो ऐसी स्थिति में क्या होगा कि आपको ऐसा लगता रहेगा बार बार कि मुझे वहाँ जाना है, वहाँ जाना है, लेकिन आप ऐसा कर नहीं पाएंगे, यानी वो स्टेप आप उठा नहीं पाएंगे। इसलिए कभी को ऐसा लग रहा है कि मैं चल तो पड़ा हूँ इस रास्ते पर, मैं चूज़ तो कर रहा हूँ इस रास्ते को, लेकिन मुझे साथ में ये भी संदेह है कि मैं वापस तो नहीं आ पाऊँगा। बेशक से ऊपर ऊपर से कह तो रहा हूँ कि वापस आ जाऊँगा, लेकिन बहुत ही मुश्किल है। इस बात का जो है मुझे पक्का यकीन है कि मैं वापस नहीं आ पाऊँगा, या ये यूँ कह लीजिए कि मुझे संदेह है कि मैं वापस क्या कभी आ पाऊँगा, शायद नहीं आ पाऊँगा, इतना आसान नहीं होगा अपने डिसीजन को चेंज कर पाना। आगे देखते हैं। I shall be telling this with a sigh somewhere ages and ages hence. मैं बता रहा हूँगा विद ए साई, एक आह के साथ, एक गहरी सांस के साथ, एक डीप ब्रेथ के साथ, गहरी सांस भरते हुए शायद मैं बता रहा हूँगा somewhere ages and ages hence, हेंस यानी अब से, अब से युगों युगों के बाद, एजेज एंड एजेज युगों युगों, यानी कहने का मतलब बहुत सारे सालों के बाद जब मैं बूढ़ा हो जाऊंगा तब जो है आज से बहुत सारे सालों के बाद किसी समय के बिंदु पर, समवेयर यानी समय के किसी पॉइंट पर, आज से बहुत सारे सालों के बाद मैं आह भरते हुए मैं बता रहा हूँगा, शायद आह जो है आह भरते हुए बता रहा हूँ। अब आह जो है खुशी की भी हो सकती है, गम की भी हो सकती है। यानी मैंने जो रास्ता चुना वो मेरे लिए कैसा रहा, वो मेरे लिए किस तरह का साबित हुआ, अच्छा साबित हुआ कि बुरा साबित हुआ, आज तो मुझे नहीं पता, लेकिन कई सालों के बाद जब मैं बूढ़ा हो जाऊंगा तब जब मुझे पता होगा उनके रिजल्ट्स का कि वो मेरे लिए अच्छा रहा कि बुरा रहा, तो शायद मैं खुशी की आह या गम की आह जैसी भी स्थिति होगी उसके अनुसार आह भरते हुए, गहरी सांस भरते हुए मैं बता रहा हूँ। क्या बता रहा हूँ कि two roads diverged in a wood, वही लाइन रिपीट की है कवि ने कि एक बार ऐसा हुआ था मेरे साथ कि two roads diverged in a wood, कि दो रास्ते जो है विभक्त हो गए थे, बट गए थे इन ए वुड, एक जंगल में। कि एक बार मेरे सामने एक ऐसी स्थिति आई थी कि मैं, मेरे सामने जो है जंगल में दो रास्ते सामने आए थे, and I I took the one, और मैंने उस रास्ते का चुनाव किया था, लेस ट्रेवल्ड बाय, जिस रास्ते के ऊपर जो है बहुत कम लोग चलते चले थे। आई टुक द वन, मैंने वो वाला चुना था, लेस ट्रेवल्ड बाय, जिस, जिसका बहुत कम लोगों ने चुनाव किया था, जिसके ऊपर बहुत ही कम लोग चले थे इस दुनिया में। मैंने एक ऐसा रास्ता चूज किया था जब मेरे सामने एक ऐसी समस्या आई थी, चुनाव की समस्या, प्रॉब्लम ऑफ चॉइस। इकोनॉमिक्स के अंदर भी सबसे बड़ी प्रॉब्लम होती है चॉइस की। तो मेरे सामने जब ऐसी स्थिति आई थी और मैंने वो वाला निर्णय किया था जिस, जिसका कि बहुत ही कम लोग चुनाव करते हैं। I took the one less travelled by, वो वाला रास्ता, सड़क, वो वाली, वो वाला रास्ता मैंने चुना था जिसके ऊपर बहुत ही कम लोग चला करते हैं। मेरे साथ जब ऐसा हुआ था तो मैंने ऐसा किया था। यानी कवि का क्या मतलब है कहने का, मैंने मेरा जो करियर ऑप्शन, जो प्रोफेशन मैंने चुना था कवि बनने का, जो कि बहुत कम लोग चुना करते हैं, और उस समय में, ये काफ़ी पहले की बात है, उस समय में तो कवि जो है बहुत कम लोग चुनाव किया करते थे, एक बड़ा ही अलग तरह का प्रोफेशन इसे माना जाता था, इसमें इनकम की कोई श्योरिटी नहीं, कोई गारंटी नहीं, और उसके बावजूद भी कवि ने एक ऐसा बोल्ड डिसीजन लिया, एक ऐसा रास्ते का चुनाव किया जिसके ऊपर बहुत ही कम लोग चला करते हैं। जब उसके, उनके सामने ऐसी समस्या आई थी तब उन्होंने एक ऐसा निर्णय किया था। और ये जो लास्ट वाली लाइन है बहुत ही फेमस और बहुत ही ज़बरदस्त लाइन है, and that has made all the difference, and that has made all the difference. और सिर्फ इसी चीज़ ने कि उस दिन मैंने जो निर्णय किया था, सिर्फ और सिर्फ उसी चीज़ ने सारा का सारा डिफरेंस, सारा का सारा अंतर पैदा किया है। यानी कवि आज जो कुछ भी है सिर्फ और सिर्फ उसी डिसीजन की वजह से है जो उन्होंने उस दिन लिया था, जब उनके सामने दो सड़कें थी, दो रास्ते थे, और उन्होंने एक का चुनाव किया था, एक को छोड़ दिया था। चाहे वो निर्णय गलत हो चाहे वो सही हो, उन्होंने उसका चुनाव अपने आप से किया था और उसी डिसीजन ने उनकी ज़िंदगी को एक नया मोड़ दिया था, चाहे वो मोड़ अच्छा रहा चाहे बुरा रहा, वो उसी डिसीजन ने उनके जीवन में इतना सारा अंतर पैदा किया था, चाहे वो पॉजिटिव हो चाहे वो नेगेटिव हो। यहाँ पर जो है इसका डबल मीनिंग हो सकता है, क्योंकि जो कॉन्सिक्वेंस होगा उस, उस डिसीजन का वो अच्छा भी हो सकता है बुरा भी हो सकता है। उसकी फुल रिस्पॉन्सिबिलिटी उस डिसीजन को लेने वाले की होती है, उसी के लिए, उसके लिए वो खुद ही जिम्मेदार है। बाकी उसको जो है सिर्फ सजेस्ट कर सकते हैं कि आप ऐसा कीजिए या मत कीजिए, लेकिन उसकी फुल रिस्पॉन्सिबिलिटी उस व्यक्ति के ऊपर ही होती है, चाहे वो उस डिसीजन को ले चाहे तो ना ले। उसका अच्छा परिणाम मिल, मिलेगा तो भी उसी को मिलेगा और बुरा मिलेगा तो भी उसी को ही मिलने वाला है। तो इस वजह से कवि कहते हैं कि उसी ने सारा अंतर पैदा किया है, यानी उनके जीवन में जो कुछ परिवर्तन हुआ, जो कुछ वो बन पाए, वो उस डिसीजन की वजह से, यानी वो डिसीजन बहुत ही महत्वपूर्ण था। तो आपके सामने भी जब भी इस तरह की समस्या होती है चुनाव की, आपको बहुत ज़्यादा सोच समझ करके डिसीजन करना चाहिए, क्योंकि उस डिसीजन को बदल पाना बहुत ही ज़्यादा कठिन होता है। आप वापस से उस समय के मोड़ पर आकर के वो डिसीजन जो है नहीं बदल सकते, उस निर्णय को दोबारा से नहीं ले सकते। इसलिए आपको जो भी डिसीजन लेना है बहुत ही ज़्यादा सोच समझ करके लेना चाहिए और आप किसी और को ब्लेम नहीं कर सकते कि मैंने उसकी वजह से ये डिसीजन लिया। नहीं, उसके लिए आप खुद ही रिस्पॉन्सिबल हैं। वो डिसीजन जो भी आप कर रहे हैं वो चॉइस आपकी है। अच्छा है तो भी आपके लिए है, बुरा है तो भी आपके लिए है। आप किसी और को जो है उसके लिए क्रेडिट भी नहीं दे सकते और ना ही किसी को ब्लेम कर सकते। तो इसलिए चॉइस इज योर्स। ये कविता आपको एक बहुत ज़्यादा एक बहुत ज़्यादा अच्छी शिक्षा देती है, बहुत ज़्यादा गहरा अर्थ आपको समझाती है अपने जीवन का, कि जब भी आपके सामने बहुत सारी चॉइसेस होती हैं, चॉइस की समस्या होती है, आपको एक डिसीजन करना होता है, तो आपको जो है बहुत ज़्यादा सोच समझ करके किसी निर्णय तक पहुंचना चाहिए। यही इस कविता का संदेश है। बात तो छोटी सी थी कि भी दो रास्ते थे कवि के सामने और कवि ने एक का चुनाव किया, दूसरे को छोड़ दिया और उसके मन की स्थिति डगमगाती रही और फिर भी उसने एक को चुन लिया। कभी उसको कुछ लग रहा था, कभी कुछ लग रहा था, और हमारे जीवन में भी ऐसा ही होता है। लेकिन फिर भी उसने एक, एक निर्णय तक वो पहुँच, पहुँचे। लेकिन अब उनके सामने ये जो स्थिति आई, एक छोटी सी घटना थी वैसे तो, लेकिन वो घटना जो है बिल्कुल छोटी नहीं थी, उसका एक बहुत ही गहरा अर्थ छिपा हुआ था। इसलिए कवि के अंदर बहुत ज़्यादा इंसाइट है, बहुत ज़्यादा गहरी समझ है। और इस छोटी सी घटना को हम अपने जीवन से जोड़ करके देख सकते हैं और इस कविता से आप बहुत गहरा अर्थ सीख सकते हैं। तो आई होप कि आपको ये पोएम जो है अच्छे से समझ में आई होगी और एक एक लाइन का अर्थ जो है आपको क्लियर हुआ होगा। Thank you for watching this video.